तो जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। तो इस वीडियो में हम लोग 15 gk के इंपॉर्टेंट प्रश्न को करेंगे, जिसमें से आपको 8 का सही आंसर करना है। ठीक है, 15 में से यदि आप 8 का सही आंसर कर लेते हैं तो आपका तैयारी ठीक है, नहीं तो आपको थोड़ा सा मेहनत करने की ज़रूरत है। देखिए, यदि आप पीटी निकाल भी लेते हैं तो आपको रिटेन एग्जाम देना ही होता है। ठीक है, तो ये हमारा वीडियो नंबर 7 है Indian Army GK का। अभी तक आपने 6 तक नहीं देखा है तो उसको भी आप देख लीजिएगा। चलिए हम लोग शुरू करते हैं पहला प्रश्न से। देखिए क्या है, निम्न में से एक कौन सा केंद्र शासित प्रदेश नहीं है? केंद्र शासित प्रदेश नहीं है। ठीक है, ऑप्शन देखिए पुदुचेरी, गोवा, लक्षद्वीप, दमन व दीव। इसमें से कौन सा एक है जो क्या है केंद्र शासित प्रदेश नहीं है? आपको आंसर करना है तो जल्दी जल्दी आप लोग आंसर कीजिए, कमेंट कीजिए। ठीक है, तो चलिए यदि आप ऑप्शन बी सही लगा रहे हैं तो आपका राइट आंसर है। ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पर सही हो जाएगा। गोवा जो है एक केंद्र शासित प्रदेश नहीं है, ये जो है एक स्वतंत्र राज्य है। ठीक है, बाकी आपका पुदुचेरी, लक्षद्वीप, दमन व दीव जो है ये आपका क्या है, केंद्र शासित प्रदेश है। अच्छा, अगर यदि आपको पूछा जाए कि अभी टोटल कितने केंद्र शासित प्रदेश हैं भारत के, तो भारत के भी टोटल 9 केंद्र शासित प्रदेश हैं। पहले ये 7 था, बाद में जम्मू कश्मीर को जो है सो 2 भाग में बांट दिया गया, तो ये 7 प्लस 2 हो गया 9। ठीक है, और राज्यों की संख्या भी कितनी है, पहले 29 थे तो जम्मू कश्मीर पे एक घट गया, तो अभी यहाँ पे वर्तमान में 28 राज्य हैं भारत के। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी यदि आप लगा रहे थे तो आप बिल्कुल सही थे। अगला प्रश्न देखिए, भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? भारतीय संविधान जो है इसमें कितनी अनुसूचियां हैं? यदि आप पॉलिटी पढ़े होंगे तो आप आराम से इसका आंसर कर सकते हैं। और इसमें हमने पॉलिटी से ज़्यादा क्वेश्चन को आज इस वीडियो में इंक्लूड किया है, तो आप वीडियो के अंत तक जरूर बनिएगा ताकि आपको पॉलिटी से जो भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है पूछे जाते हैं वो आपको पता चल जाए। ऑप्शन हम लोग देख लेते हैं 6, 7, 10, 12, कितनी अनुसूचियां हैं? आंसर दीजिए जल्दी, आप लोग कमेंट जल्दी कीजिए। तो चलिए इसका सही आंसर यदि आप डी लगा रहे हैं तो आप बिल्कुल सही हैं। इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, भारत के संविधान में टोटल 12 अनुसूचियां हैं। अगर यदि पूछा जाए कि कितने भाग हैं तो देखिए भाग जो है 22 भाग है। और यदि आपको अनुच्छेद के बारे में पूछा जाए कितने अनुच्छेद है तो 395 अनुच्छेद है। यानी कि भारतीय संविधान में 12 अनुसूची, 22 भाग और 395 अनुच्छेद है। तो राइट आंसर कहाँ चला जाएगा, ऑप्शन डी के साथ चला जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, तैयार रहिए आप लोग। भारतीय संविधान सभा का गठन कब हुआ था? भारतीय संविधान सभा का जो गठन हुआ था कब हुआ था? ऑप्शन देखिए, वर्ष 1945 ईस्वी में, वर्ष 1946 ईस्वी में, वर्ष 1947 ईस्वी में या फिर वर्ष 1948 ईस्वी में। जल्दी आंसर कीजिए, कमेंट कीजिए आप लोग। तो चलिए इसका राइट आंसर अगर यदि आप बी दे रहे हैं तो आप बिल्कुल सही हैं। वर्ष 1946 ईस्वी में भारतीय संविधान सभा का गठन हुआ था। अगर यदि आपको एग्जैक्ट डेट पूछा जाए तो ये डेट आपका हो जाएगा 6 दिसंबर 1946। ठीक है, तो राइट आंसर ऑप्शन बी इसका चला जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, भारतीय संविधान सभा की प्रथम बैठक जो हुई थी वो कब हुई थी? भारतीय संविधान सभा की जो प्रथम बैठक हुई वो कब हुई थी? ऑप्शन देखिए, 9 दिसंबर 1946, 9 सितंबर उन्नीस एक अगस्त 1946 और 9 जुलाई 1946। देखिए ईयर जो है सब 46 ही दिया गया है, लेकिन देखिए डेट यहाँ पे देखिए नौ नौ कर दिया है, यहाँ भी 9 है, यहाँ एक है, तो इसलिए कंफ्यूज करने के लिए इसका ऑप्शन जो है इस तरह से सेट किया जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा जल्दी कमेंट कीजिए। अगर यदि आप ऑप्शन ये कर रहे हैं तो आप बिल्कुल सही हैं, 9 दिसंबर 1946 ईस्वी को। कब? 9 दिसंबर 1946 ईस्वी को भारतीय संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई थी। राइट आंसर ऑप्शन ए के साथ चला जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से कौन संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे? क्या है? अस्थायी, अस्थायी और अस्थायी दोनों में बहुत फर्क है। अभी अगला प्रश्न में भी देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष थे? ऑप्शन आपके सामने सरदार वल्लभ भाई पटेल, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा या फिर पंडित जवाहरलाल नेहरू। कमेंट कीजिए जल्दी जी। तो जिनका जिनका आंसर ऑप्शन सी आ रहा है वो बिल्कुल सही है, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जो थे भारतीय संविधान सभा के, इनको अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा यानी कि जितने भी लोग थे उनमें से सबसे ज़्यादा उम्रदराज व्यक्ति थे, इसलिए इनको बनाया गया था। डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया था संविधान सभा के। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, निम्नलिखित में से किन्हें संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष चुना गया? पहले अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था, फिर उसको क्या किया गया, अस्थायी अध्यक्ष के रूप में चुना गया। तो किसको चुना गया था? ऑप्शन देखिए, एच सी मुखर्जी, जवाहरलाल नेहरू, सच्चिदानंद सिन्हा या फिर option D doctor Rajendra Prasad. तो देखिए इसका राइट आंसर ऑप्शन डी के साथ चला जाएगा आपका, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को जो है अस्थायी अध्यक्ष चुना गया था और यही डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद आगे जाकर के क्या बने थे, राष्ट्रपति बने थे। प्रथम राष्ट्रपति भारत के डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। ठीक है, और प्रथम मुख्य प्रधानमंत्री अगर यदि आपको बोला जाए कि कौन थे तो जवाहरलाल नेहरू थे। डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा जो थे संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष चुने गए थे। तो इसका right answer doctor Rajendra Prasad. अगला प्रश्न देखिए, निम्न में से कौन प्रांतीय संविधान सभा के अध्यक्ष थे? तो प्रांतीय प्रांतीय संविधान सभा यानी कि जो क्षेत्र बाय क्षेत्र को जो एक होते हैं अध्यक्ष, वो किनको बनाया गया था? तो इसका राइट आंसर ऑप्शन बी के साथ चला जाएगा, सरदार वल्लभ भाई पटेल को। ठीक है, सरदार वल्लभ भाई पटेल जो है इनको प्रांतीय संविधान सभा के अध्यक्ष के रूप में बनाया गया था। देखिए जब भारत अलग हुआ था उस टाइम 600 से ऊपर रियासतें थी और सबको एक करने का जिम्मा भी सरदार वल्लभ भाई पटेल को दिया गया था। 600 से ऊपर रियासतें माने कि सब अलग अलग अपना एक राजा था उसका, ठीक है, और सब अलग अलग अपने अपने शासन करते थे। तो जब भारत बना तो भारत में क्या किया गया कि जितने भी रियासतें थी अलग अलग जो थी सबको सब मिला करके एक किया गया था और इसको जिम्मा किसको दिया गया था, डॉक्टर सॉरी सरदार वल्लभ भाई पटेल को दिया गया था।
चलिए अगला प्रश्न देखिए, आठ नंबर प्रश्न है, संविधान की किस अनुसूची में तीन सूचियों का वर्णन है? तो संविधान का कौन सा अनुसूची है जिसमें तीन सूचियों का वर्णन है? सही उत्तर इसका हो जाएगा ऑप्शन सी, सातवीं में। सातवीं अनुसूची जो है इसमें क्या किया गया है कि तीन अनुसूचियों का वर्णन किया गया है। तो जो जो ऑप्शन सी सही कर रहे थे उनका राइट आंसर ऑप्शन सी ही है। अगला प्रश्न देखिए, संविधान की किस अनुसूची में बाईस भाषाओं का उल्लेख किया गया है? तो देखिए भारत में जो है मान्यता प्राप्त जो भाषा है वो कितने हैं, बाईस भाषा है, और इसका जो वर्णन किया गया है संविधान की किस अनुसूची में किया गया है? अभी हम लोगों ने पहले देखा था कि बारह अनुसूची है, बाईस भाग है और तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद। तो वही अनुसूची की बात हो रही है कि कौन सा अनुसूची में बाईस भाषाओं का उल्लेख किया गया है। ऑप्शन देखिए, सातवीं अनुसूची, आठवीं अनुसूची, नौवीं अनुसूची या फिर दसवीं अनुसूची। तो राइट आंसर आप यदि बी कर रहे हैं तो आप बिल्कुल सही हैं, आठवीं अनुसूची में। आठवीं अनुसूची जो है इसमें बाईस भाषाओं का वर्णन किया गया है। अगला प्रश्न देखिए, संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची में निम्न में से किससे संबंधित है? यानी कि संविधान का जो ग्यारहवीं अनुसूची है वो किस चीज़ से संबंध है, उसमें किस चीज़ का उल्लेख किया गया है? मान्यता प्राप्त भाषाएं का, नगरपालिका का, पंचायती राज का या फिर शपथ का। तो देखिए इसका राइट अगर यदि ऑप्शन सी लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही है, पंचायती राज का। देखिए भारत में जो पंचायती राज है जिसमें मुखिया सरपंच वगैरह बनते हैं, इसका उल्लेख जो किया गया है ग्यारहवीं अनुसूची में किया गया है। राइट आंसर ऑप्शन सी के साथ आपका चला जाएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न है, दल बदल संबंधी प्रावधान संविधान के किस अनुसूची में वर्णित वर्णित है? देखिए आजकल क्या है ना कि कोई पार्टी मान के चलिए यहाँ से एक पर्टिकुलर पार्टी है, इसको यदि यहाँ पे बढ़िया नहीं लग रहा है, चाहे इसको सीट यहाँ पर नहीं मिला तो ये दूसरा पार्टी में चला जाता था पहले बिना कहे पूछे, ठीक है। तो इसी से संबंधित एक नियम बन गया दल बदल संबंधी प्रावधान, और ये संविधान के किस अनुसूची में इसका उल्लेख किया गया है? तो राइट आंसर अगर यदि आप बी लगा रहे हैं तो बिल्कुल सही है, दसवीं अनुसूची में इसका उल्लेख किया गया है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न है, शासन की संसदीय प्रणाली किस देश से ली गई है? तो देखिए जो शासन है उसकी जो संसदीय प्रणाली जो ली गई है वो ली गई है किस देश से? ऑप्शन देखिए यूएसए से, ब्रिटेन से, रूस से या फिर कनाडा से। तो इसका राइट आंसर चला जाएगा ऑप्शन बी के साथ, ब्रिटेन से, ठीक है। संसद की संसदीय प्रणाली ब्रिटेन से ली गई है। अगला प्रश्न देखिए, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची की प्रेरणा कहाँ से ली गई है? ठीक है, तो ये कहाँ से, कौन से देश से संविधान का हमारा कॉपी किया गया है, ये इंपॉर्टेंट प्रश्न जरूर पूछे जाते हैं कि कौन सा देश से हमारे संविधान में किस चीज़ को ऐड किया गया है। तो इसमें पूछा जा रहा है कि समवर्ती सूची की प्रेरणा किस देश से ली गई है, ऑस्ट्रेलिया से, अमेरिका से, स्विट्जरलैंड से या फिर पूर्व सोवियत संघ से। तो राइट आंसर ऑप्शन बी के साथ चला जाएगा, ऑस्ट्रेलिया से।
अगला प्रश्न जो है, भारत संविधान में आपात उपलब्ध का प्रावधान किस देश के संविधान से लिया गया है? ठीक है, तो देखिए भारतीय संविधान में जो आपातकाल का जो लगाया जाता है आपातकाल, वो का उसका जो प्रावधान है किस देश के संविधान से लिया गया है? अमेरिका से लिया गया है, जर्मनी से, ऑस्ट्रेलिया से या फिर दक्षिण अफ्रीका से। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, जर्मनी से लिया गया है। तो आप भी कर रहे थे तो बिल्कुल सही थे। वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज़ आप लाइक कर दीजिएगा और अधिक वीडियो देखने के लिए आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगला प्रश्न देखिए, राज्य के नीति निदेशक तत्व किस देश के संविधान से लिए गए हैं? ये प्रश्न जो है ना, नीति निदेशक तत्व, ये बार बार रिपीट किए जाते हैं और आपको आज ये प्रश्न याद कर ही लेना है, ठीक है। तो कहाँ से लिए गए हैं ऑप्शन देखते हैं, जर्मनी से, आयरलैंड से, कनाडा से या फिर दक्षिण अफ्रीका से। तो राइट आंसर हो जाएगा आयरलैंड से लिया गया है। क्या लिया गया है? नीति निदेशक तत्व। तो ऑप्शन बी आप कर रहे थे तो बिल्कुल सही थे। तो इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। धन्यवाद।